नमस्कार so welcome back to your own channel wealth saga twenty of May 2024 Monday का दिन आज मार्केट में छुट्टी थी, लेकिन कल छुट्टी नहीं होने वाली। आज के दिन तो पूरी की पूरी मुंबई अपने वोट को कास्ट कर रही थी, इसलिए मार्केट में हॉलीडे था। लेकिन pm modi ने जिस प्रकार से कहा है कि आपके पास बाइंग करने की अपॉर्चुनिटी सिर्फ फोर्थ ऑफ जून से पहले पहले है, खरीदना है तो फोर्थ ऑफ जून से पहले कर लीजिए, क्योंकि उसके बाद मार्केट नए रिकॉर्ड हाइज लगाएगी। Now what he has precisely said, उन्होंने क्या बोला है? उन्होंने बोला है कि he has said that Indian stock markets will break all previous records on fourth of June. अच्छा, उन्होंने और क्या बोला है? उन्होंने बोला है you will see the election day results come out and throughout that week stock market programmers will get tired of the action. उनका मानना यह है कि stock market के जो प्लेयर्स हैं, मतलब हम, आप और, और हमसे हमारे अलावा बड़े छोटे जितने भी प्लेयर्स हैं, वो सभी के सभी मार्केट के एक्शन को लेकर के टायर्ड हो जाएंगे, थक जाएंगे, जितना बुलिश एक्शन होगा, क्योंकि अल्टीमेटली बेरिश एक्शन के बारे में तो इंडिकेट नहीं कर रहे हैं। सो दोस्तों, ये एक बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट है और अगर आप मुझसे पूछें कि ऐसे कौन से सेक्टर हैं जिस पे कि नज़र रखनी चाहिए, सो सिंपल है दोस्तों, गवर्नमेंट का जो फोकस है, गवर्नमेंट का जो एम है, उससे अलाइन होने वाले जितनी भी कंपनीज हैं, जितने भी शेयर्स हैं, उन पे आपको नजर रखनी चाहिए। अब इन्होंने ये भी बोला, he said pointing to the rally in the public sector firms that underscore the centre's effort to pushing maximum economic reforms, maximum economic reforms and pro entrepreneurship policies to strengthen economy. तो बेसिकली उनका जो एम है इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को इंप्रूव करने का है, उनका जो एजेंडा है that is development. अब दोस्तों कई सारे लोग मुझे बोलेंगे कि सर आप तो बीजेपी की तरफ से बोल रहे हो। अरे भाई, मैं बीजेपी की तरफ से नहीं बोल रहा हूँ, I am speaking on behalf of what PM has said, our our PM has said. Presently तो अभी वही पीएम है ना, अब कल को राहुल गांधी बन जाए, अच्छी बात है, हम तो चाहेंगे कि राहुल गांधी बने, हमारी शुभकामनाएं उनके साथ में, लेकिन जब राहुल गांधी बन जाएंगे तो हम राहुल गांधी जी के बारे में बातचीत करेंगे, लेकिन अभी तो फिलहाल modi जी हैं, राइट। अब दोस्तों राहुल गांधी बनेंगे कि modi जी बनेंगे ये तो फोर्थ ऑफ जून को पता चलेगा, लेकिन जिस प्रकार का modi जी का कॉन्फिडेंस है वो तो बिल्कुल चीख चीख के बोल रहा है कि मार्केट में एक बुलिश वेव आने वाली है। अब दोस्तों हम यहाँ पर ये डिस्कस करना चाह रहे हैं कि क्या मार्केट ने ये चीज़ फैक्टर इन कर ली है कि Modi government is going to come again. So दोस्तों अगर हम लोग बीएसई का पीएसयू इंडेक्स देखें, मतलब पीएसयू इंडेक्स को देखें जो कि 2023 में समवेयर क्लोज टू दस हज़ार के आसपास था, वो प्रेजेंटली 20,500 के आसपास चल रहा है। मतलब पिछले एक साल के अंदर अंदर ये इंडेक्स ऑलरेडी डबल हो चुका है, है कि नहीं। और इस समय लाइफ टाइम हाइस पर चल रहा है पीएसयू इंडेक्स। तो पूरा का पूरा पीएसयू सेक्टर आप ये नहीं कह सकते कि वो एक सस्ते वैल्यूएशन पे ऑलरेडी डबल हो चुका है as compare to last year. Now अगर आप मुझसे पूछें मिड कैप और स्मॉल कैप में क्या चल रहा है, सो मिड कैप का इंडेक्स जो कि पिछले साल करीब 25,000 के आसपास ट्रेड कर रहा था 2023 के अप्रैल मई में, और वो 23,000 से बढ़ के अभी 43,000 पहुंच गया है। तो 22, 23, 24 वाला जो इंडेक्स है वो ऑलरेडी डबल हो चुका है, तो मिड कैप भी डबल, डबल हो चुका है। ये इंडेक्स है दोस्तों, और ये 10-20% नहीं है, <laughs> डबल हो चुके हैं, 100% की ग्रोथ, मतलब जो इंडेक्स था वो 2x हो चुका है।
हंड्रेड परसेंट का जंप ऑलरेडी शो कर चुका है। और जो स्टॉक्स हैं वो तो 300, 400, 500, कुछ कुछ तो 10-10 गुना शेयर्स भी भाग चुके हैं। अब क्वेश्चन आता है कि क्या मार्केट में हमें इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोचना चाहिए, वो भी इस समय जब पूरा का पूरा इंडेक्स ही डबल हो चुका है और स्टॉक्स ऑलरेडी छः छः सात सात टाइम्स भाग चुके हैं। अब दोस्तों सिंपल सी चीज़ है, या तो आप डर के बैठे रहिए कि मार्केट में जब क्रैश आएगा तब हम इन्वेस्टमेंट करेंगे, वो भी एक अच्छी अच्छा तरीका होता है कि मार्केट में गिरावट होगी, बैड न्यूज़ होगी तब हम इन्वेस्टमेंट करेंगे। एक तरीका होता है कि अपने आप को कैश रिच रखिए, अच्छी क्वालिटी ऑफ स्टॉक्स में जहां पर बाइंग अपॉर्चुनिटी है वहां पर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। कुछ स्टॉक है दोस्तों जो कि मैं स्टडी करना चाहता हूं आपके साथ, but again I am telling you, I am again reiterating, ये मेरी एनालिसिस है, मैं गलत भी हो सकता हूं, so please do your complete research before investing. मैं आपके सामने फाइनेंशियल नंबर्स पढ़ रहा हूं, स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहा हूं, अगर आपको समझ में आती है वेल एंड गुड। दोस्तों पहला स्टॉक है जिसके बारे में हम लोग बातचीत करने वाले हैं, स्टॉक का नाम है आयरेडा। अब सिंपल चीज दोस्तों, इंडियन गवर्नमेंट का पूरा का पूरा फोकस रीन्यूएबल एनर्जी पे है, क्योंकि जिस प्रकार से हमारे सोर्सेज डिप्लीट हो रहे हैं और एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रहे हैं, this industry, this sector is going to be on rise. और आयरेडा वो कंपनी है जो कि इस पूरे के पूरे सेक्टर को फाइनेंस करती है। ना अगर आप देखें स्टॉक के वैल्यूएशन की, तो स्टॉक हमेशा से 30 से 35 के पी के आसपास ट्रेड कर रहा है। आप ये बिल्कुल नहीं कह सकते कि ये स्टॉक बहुत महंगा हो गया, you can not say that. Notwithstanding अगर हम इसको कंपेयर करें इंडस्ट्री के पीयर से, so promoter holding is 75%, public holding is 22%, which clearly demonstrates कि जनरली FIAs और DIAs ने इसमें अभी ज़्यादा माल नहीं खरीदा है। और पब्लिक के पास 22% है, प्रमोटर्स के पास 75% है, तो एक अच्छा खासा समागम हमको यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है you know promoter holding का। अच्छा, रिटर्न ऑन इक्विटी के बारे में बात करें, अपने पीयर से कंपेयर करें तो अगर आप देखें तो फाइनेंस जो टर्म लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें ये 17% का रिटर्न ऑन इक्विटी ऑफर कर रहा है। रिटर्न ऑन कैपिटल लागू नहीं है क्योंकि ये एक, आ, ये एक लेंडिंग कंपनी है, तो जो कैपिटल इनके पास होगी उसके हिसाब से ये इक्विटी, उस, उसके हिसाब से कैपिटल से रिटर्न जनरेट करेंगे। तो किसी ने कैपिटल ज़्यादा उठा रखी होती है मार्केट ने, किसी ने कम उठा रखी होती है, तो उस पर ये, ये, ये खाका उसके लिए लागू नहीं है। रिटर्न ऑन इक्विटी यस, अगर आप देखें 17% का रिटर्न ऑन इक्विटी है, which is immaculate. अच्छा, अगर आप बात करें प्राइस अर्निंग रेशो की, सो जनरली आप देखेंगे दोस्तों I F C I 153 का पी है, I R F C 35 का पी है, और ये स्टॉक आपको 37, 38 के पी पे मिल रहा है, स्पेशली जब ये पावर सेक्टर के स्टॉक्स काफ़ी महंगा और ऑलरेडी रन अप कर चुके हैं। रिजल्ट्स आउटस्टैंडिंग दोस्तों, ये दिसंबर 2022 से अगर आप कंपेयर करें, मार्च मार्च 2023 से कंपेयर करें तो मार्च 2023 में जहां कंपनी के प्रॉफिट्स थे 250 करोड़ के, 250 करोड़ से बढ़ करके अभी जो प्रॉफिट्स आए हैं वो ऑलमोस्ट क्लोज टू 340 करोड़ हो गए हैं। एक अच्छा खासा क्लोज टू 50% का जंप हमको, क्लोज टू 40-45% का जंप हमको, दोस्तों मैं रफ आपको कैलकुलेट करके बताता हूँ इंस्टेंटली, आप अगर एग्जैक्टली करना चाहें तो उसको कैलकुलेटर लेकर के बैठ सकते हैं। मैं क्या करता हूँ, मैं रफ, इतने को stock market में इतना समय नहीं कैलकुलेटर लेके बैठा जाए, कैलकुलेटर लेके बैठना है उसके लिए भी आप बैठ सकते हैं। अब दोस्तों मैं तो सारी ओरल कैलकुलेशन करता हूँ within a fraction of seconds. Revenues के बारे में बात करें दोस्तों, तो जहां कंपनी के रेवेन्यू पिछले साल थे 1036 करोड़, जो कि बढ़ के अभी 1391 करोड़ आए, तो मोटा मोटा यहां पर भी हमको 30-35% का जंप दिखाई पड़ रहा है as far as the sales are concern.
सो ओवरऑल अच्छी खासी ग्रोथ हमको दिखाई पड़ रही है both in revenue and profitability. ना अगर स्टॉक के चार्ट के बारे में बात करें दोस्तों तो ये स्टॉक अभी भी बहुत ज़्यादा रन अप नहीं किया है। लिस्टिंग ही इसकी दिसंबर की है दोस्तों, उस समय स्टॉक एक पेनी स्टॉक काइंड ऑफ था पचास साठ रुपए का, स्टॉक गया दो सौ हाइज, दो सौ बीस के हाइज लगाए। कंपनी अपने all time high returns, all time high profit, sales post कर रही है, लेकिन स्टॉक अभी ऑल टाइम हाई पर नहीं है, जो कि एक वैल्यू बाइंग प्रोपोजिशन को दर्शाता है। ये स्टॉक पे आप नजर रख सकते हैं। अब दोस्तों सेकंड स्टॉक जो कि रेलवे सेक्टर का पूरा का पूरा सेक्टर हो सकता है, क्योंकि इंडिया में अगर आप जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं लाइक चाइना, जहां पर पॉपुलेशन भी है और कंट्री भी बड़ा है, उन उनसे कंपेयर करें तो इंडिया का जो रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत ही नेसेंट स्टेज में है। रोड इंफ्रास्ट्रक्चर हाँ कुछ हद तक इंप्रूव हुआ है, लेकिन रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव होने की बहुत स्कोप है। सो दोस्तों जितने भी रेलवे स्टॉक्स हैं उन पर आपकी नजरें होनी चाहिए, उसके बारे में मैं पहले भी डिस्कशन कर चुका हूँ। एक स्टॉक जिसको कि मैंने छोड़ दिया था और मैं डिस्कस नहीं कर पाया था, स्टॉक का नाम है इरकॉन, जिसको कि मैं आज टचअप कर लेना चाहता हूँ। स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग रेशियो 25-26 के आसपास है। और दोस्तों इसमें इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है, इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि दोस्तों ये कंपनी 65% का यू नो प्रमोटर होल्डिंग है, ऑफकोर्स 28% की पब्लिक होल्डिंग है। Return on equity is close to 13% and on top of everything दोस्तों ये स्टॉक एक परसेंट की डिविडेंड यील्ड भी देता है, जो कि कोई भी अगर आप देखें तो इतने सारे रेलवे, रेल विकास निगम हो गया, इरकॉन हो गया, अगर आप देखें तो कोई भी एक परसेंट के ऊपर की डिविडेंड यील्ड नहीं देता है। रिटर्न ऑन इक्विटी 16% की है और अगर आप देखें तो अपने पूरे के पूरे पीयर्स में one of the lowest debt है इस कंपनी का। एक और भी इंटरेस्टिंग चीज़ है दोस्तों जो कि आपको पता होनी चाहिए, ये सिर्फ रेलवे के इंफ्रास्ट्रक्चर को टेक ऑन नहीं करते हैं, ये रोड, रेल, ब्रिजेस, ये सारा का सारा काम अंडरटेक करते हैं। एक बहुत ही ज़बरदस्त बिजनेस प्रोपोजिशन है इरकॉन इंटरनेशनल का, जिसको कि आप स्टडी कर सकते हैं। ना अगर आप फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को देखें तो कंपनी का जो मार्च 2021 में जो सेल्स था 2400 करोड़, मार्च 2022 3000 करोड़, मार्च 2023 ऑलमोस्ट 3800 करोड़, दिसंबर 2023 2900 करोड़ का है। मतलब आपको देखेंगे तो आपको दिखाई पड़ेगा सेल्स में ड्रॉप दिखाई पड़ रहा है और सिमिलरली आपको प्रॉफिट्स में भी ड्रॉप दिखाई पड़ेगा। यही रीजन है दोस्तों कि ये स्टॉक अभी आपको बहुत ज़्यादा भागा हुआ दिखाई नहीं पड़ रहा है, बट स्टॉक में पोटेंशियल बहुत ही सॉलिड है। अगर आप देखें तो stock near its all time high 274 275 के आसपास ट्रेड कर रहा है। यहाँ से स्टॉक ब्रेकआउट करते हैं जो पहला टेक्निकली, टेक्निकली जो पहला लेवल दिखाई पड़ रहा है दैट इज 350 लेवल्स, साढ़े तीन सौ के लेवल स्टॉक में आते हुए दिखाई पड़ रहा है। तो दोस्तों ये वो स्टॉक है, सेकंड स्टॉक है जिसको कि आप स्टडी कर सकते हैं। अब दोस्तों एक और स्टॉक है जिस सिंपल चीज़ है, इंडियन I F C I. अगर आप बात करें इस कंपनी के बिजनेस की तो ये कंपनी भी फाइनेंस और टर्म लेंडिंग इंस्टीट्यूशन है। इंडिया में अगर ग्रोथ होगी तो ग्रोथ के लिए पैसा चाहिए भाई। इंडिया में अगर ग्रोथ ऐसा तो है नहीं कि growth will happen just like that, you require money. और मनी जो भी इंडस्ट्रीज होती हैं they they borrow money, they borrow money and they make money and thereafter they pay the interest. और यही सारी के सारा जो बिजनेस है उस पर पूरा का पूरा इंडिया का ग्रोथ टिका हुआ है। अगर आप बात करें कंपनी के फाइनेंशियल नंबर्स की, सो I F के बारे में बात करें तो I F C I is here, जहां पर आप देखें तो promoter holding of course government का मेजर स्टेक है 72% के आसपास, और रिटर्न ऑन इक्विटी आपको ज़्यादा दिखाई नहीं पड़ रहा है क्योंकि ये कंपनी लॉस मेकिंग थी। अभी आपको रिजल्ट्स दिखाऊंगा तो फिर आपको समझ में आएगा। धीरे धीरे करके अभी ही कंपनी ने रिकवरी दिखाना शुरू किया है। सो ये अभी नेसेंट स्टेज है। Now if I will show you here, so 2021 से लेकर 2022 ये तो आपको पूरा लॉस ही दिखाई पड़ रहा है। उसके बाद अगर आप देखें टू थाउ-, मार्च 2023, उसके बाद जून 2024, फिर से दो क्वार्टर में लॉस था। बात समझ आ रही है। अभी अभी कंपनी ने प्रॉफिटेबिलिटी का जो ट्रैजेक्टरी है इंप्रूव करना शुरू किया है। इंटरेस्टिंगली दोस्तों कंपनी की सेल्स में आपको सॉलिड इंप्रूवमेंट दिखाई पड़ रहा है हर एक क्वार्टर में। Now if you see March 2022 444 crore, 414 crore, अभी जो सेल्स आई हैं 605 करोड़। एक बेहतरीन मॉडल दिखाई पड़ रहा है। जिस प्रकार का चार्ट स्ट्रक्चर आपको इरकॉन में दिखाई पड़ रहा था, ऑलमोस्ट सिमिलर चार्ट स्ट्रक्चर आपको यहाँ पर भी दिखाई पड़ रहा है। और इसका एक ब्रेकआउट लेवल है विच इज 72 लेवल्स। तो दोस्तों प्रेजेंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है 63 पे, 72 तो साफ साफ आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। और ये ब्रेकआउट करेगा तो दोस्तों stock is likely to rise up to the levels of 85 to 90। और प्रेजेंटली स्टॉक ट्रेड कर रहा है 63 के आसपास। तो एक बहुत ही ज़बरदस्त स्टॉक का चार्ट दिखाई पड़ रहा है, इसको भी आप स्टडी कर सकते हैं। लास्टली दोस्तों एक स्टॉक जो कि मेरा फेवरेट है, और फेवरेट इसलिए है क्योंकि इसमें मैं हमेशा स्विंग ट्रेडिंग में भी पैसा बनाता हूँ, इसके पुट राइटिंग में भी पैसा बनाता हूँ, और स्टॉक ने मुझे कभी डिसअपॉइंट नहीं किया। इन्वेस्टमेंट किया था तब भी इसने खूब सारा पैसा बना के दिया है। स्टॉक का नाम है आई एक्स। ये स्टॉक आपको 40 के पी पे मिल रहा है। दोस्तों ये स्टॉक जनरली इतने सस्ते वैल्यूएशन पे मिला नहीं है। ये प्री कोविड दोस्तों इस प्राइस वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहा था 40 के आसपास। ना अगर आप देखें कंपनी के बिजनेस की और कंपनी के रिजल्ट्स की, बहुत ही विस्फोटक रिजल्ट्स चल रहे हैं। ये कंपनी क्या करती है, ये company financial services, financial services तो नाम है, बेसिकली इसका काम है पावर ट्रेडिंग। ट्रेडिंग करना पावर का, पावर का जो प्राइस है वो लगाते हैं। बीच बीच में कई सारी न्यूज़ आती हैं, मार्केट कपलिंग आ रही है, मार्केट कपलिंग चलने करने के चलते इनकी मोनोपोली हट सकती है एंड व्हाट व्हाट नॉट. लेकिन अभी भी ओवरऑल इंडिया में जितना भी पावर ट्रेड होता है, खरीदा बेचा जाता है, उसमें 70% का मार्केट शेयर आई एक्स का, जो कि किसी समय पर 90% था बाय द वे। ओके, अच्छा, कंपनी के नंबर्स के बारे में बात करें, return on equity is close to close to 40%। Return on capital अगर आप देखें तो कैपिटल तो वैसे भी लागू नहीं है इनको। और प्राइस टू अर्निंग रेशियो के बारे में बात करें 41 का पीई है और साथ में 1.5% के डिविडेंड यील्ड भी ऑफर कर रहा है। रिजल्ट्स रिजल्ट्स रिजल्ट्स, क्या कंपनी ग्राउंड पे प्रॉफिट बना करके दे पा रही है? मार्च 2021 95 करोड़ की सेल्स, मार्च 2022 112 करोड़, मार्च 2023 107 करोड़, मार्च 2024 121 करोड़। आपको हर एक साल में इंप्रूवमेंट होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। प्रॉफिटेबिलिटी देखते हैं, क्या प्रॉफिट में कन्वर्ट हो पा रहा है कि नहीं। 64 करोड़ का प्रॉफिट्स मार्च 2021, मार्च 2022 81 करोड़ के प्रॉफिट्स, मार्च 2023 फ्लैट था, ज़्यादा इंक्रीमेंट नहीं हुआ, 83 करोड़ के प्रॉफिट्स, लेकिन अभी 95 करोड़ के प्रॉफिट्स कंपनी ने पोस्ट किए हैं। और मार्जिन्स भी दोस्तों जो कि थोड़ा सा डावाडोल हो गए थे बीच में, 78 के आसपास चले गए थे, जो कि बढ़ के अभी 86, 87 फिर से पहुंच गए हैं।
अब दोस्तों company all time high results को पोस्ट कर रही है, all time high profits, all time high sales, लेकिन स्टॉक का प्राइस अभी भी ऑल टाइम हाई नहीं है। मेरे हिसाब से दोस्तों इस स्टॉक को भी आप स्टडी कर सकते हैं। It is just a matter of time. जिस दिन स्टॉक ने रॉकेट पकड़ा ना, जिस दिन इसने 180 के लेवल्स को ब्रीच किया, पहला जो रेजिस्टेंस है 165 and the next one is 180, उसके बाद ये स्टॉक पकड़ में नहीं आएगा, ये स्टॉक सीधे ऐसे जाएगा। फिर आप कहेंगे सर आपने ये बात बताई थी, मुझे याद है। तो दोस्तों this is just a mister matter of time, this stock has to go from here to 320। और अगर आप मुझसे पूछें कितना समय लगेगा, सो अगर स्टॉक को 2022 से यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में अगर, you know, डेढ़ साल लगा है, तो यहाँ से ऊपर तक पहुँचने में 320 पहुँचने में भी डेढ़ साल देना पड़ेगा। मतलब 2025 मिड अगर आप सोच रहे हैं तो यहाँ से स्टॉक में एटलीस्ट मेरी एनालिसिस बोलती है ये स्टॉक यहाँ से 2x होने की क्षमता रखता है as far my technical analysis and my knowledge goes. दोस्तों वीडियो कैसा लगा आपको? अगर पसंद आया है do not forget to smash the like button and do share with your friends. Until then bye bye for now.